उत्तर प्रदेश के जिला Ambedkar Nagar से एक हैरान करने वाली घटना सामने आई है, जहां धर्मांतरण के विरुद्ध आवाज उठाने वाले बीजेपी के हिंदूवादी नेता पर जानलेवा हमला किया गया है। इस हमले में बीजेपी नेता को काफी चोट आई है और उनका एक पैर भी टूट गया है। ये घटना उस समय हुई जब बीजेपी नेता अरविंद पांडे अपने खेत की निगरानी करने के लिए गए थे। बता दें कि हिंदूवादी नेता अरविंद पांडे पिछले दो वर्षों से जिले में अलग अलग थाना क्षेत्रों में ईसाई मिशनरी सहित अन्य संगठनों द्वारा कराए जा रहे धर्मांतरण के मुद्दे को लेकर हमेशा सुर्खियों में रहते हैं और धर्मांतरण का विरोध करने में कोई कसर नहीं छोड़ते। वहीं अरविंद पांडे की सूचना पर पुलिस ने अब तक धर्मांतरण में शामिल लगभग डेढ़ दर्जन आरोपी को गिरफ्तार किया है। अभी कुछ महीने पहले ही मालीपुर थाना क्षेत्र के गांव में ईसाई मिशनरी द्वारा धर्मांतरण के मामले में जब अरविंद पांडे ने आवाज उठाई तो पुलिस ने सैरपुर उमरन निवासी माधव और उसके साथियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। लेकिन जेल से जमानत पर छूट आने के बाद माधव और उसके अन्य सहयोगियों ने मिलकर अरविंद पांडे पर लाठी डंडों और धारदार हथियार से हमला कर दिया।
कल जो है करीब साढ़े चार बजे मजदूर हमारा खेत करीब एक किलोमीटर है घर से, दवा छिड़क रहे थे। हम वैसे टहलते हुए चले गए। हम खड़े ही थे तब तक हमारा एक मजदूर चिल्लाया कि भागिए भागिए, तो हम पीछे मुड़ के देख रहे हैं तो ग्यारह बारह लोग कट्टा लेकर के, बांका लेकर के हमारे ऊपर हमलावर हो गए। ईश्वर की कृपा थी वहाँ जो है अगल बगल लोग, गांव के लोग थे, कोई घास काट रहा था, कोई कुछ कर रहा था, लोग जुट गए, बहुएं थी जुट गई हमारी रक्षा की। लेकिन काफ़ी चोट लगी, मार दिए सब, कट्टे से फायर किए, कट्टा ईश्वर की कृपा से मिस कर गया और जो है मैं गिर गया, बेहोश हो गया। सूचना पर पुलिस आई, पुलिस ले गई थाने, फर्स्ट एड के लिए ले गई वहाँ जलालपुर, फिर रिफर हुए यहाँ मुख्यालय के लिए, एक्सरे हुआ, पैर में फ्रैक्चर है, सर में चोट है।
घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने बीजेपी नेता को जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उनका इलाज चल रहा है। वहीं पुलिस ने बीजेपी नेता की तहरीर पर धर्मांतरण के मामले में जेल गए माधव सहित छह आरोपियों के विरुद्ध केस दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। घटना के बारे में सीओ देवेंद्र मौर्य ने बताया कि सभी अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया गया है और कार्रवाई की जा रही है।
अवगत कराना है कि कल दिनांक 8 फरवरी 2024 को मालीपुर थाना के ग्राम सैरपुर उमरन में हुई मारपीट के संदर्भ में आ, मालीपुर पुलिस द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कराया गया, पीड़ित का मेडिकल कराया गया और सभी अभियुक्तों को गिरफ्तार करके आज माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है।
वहीं मामला हिंदूवादी नेता से जुड़ा होने के कारण पुलिस एक्शन मोड में आ गई है और सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर न्यायालय के समक्ष पेश कर दिया है और आगे की वैधानिक कार्रवाई में जुट गई है। Punjab Kesari टीवी के लिए Ambedkar Nagar से कार्तिकेय द्विवेदी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।